पीच सडख पर गैंग वार्ड दिन दहारे हिस्ट्री शीटार की हत्या एक तो नहीं बलकि चालेस राउंड फाइरिंग गोलियों की तर तराहट से उत्री दली का नरेला इलाका गूंज उठा तिन दहारे हिस्ट्री शीटार विरेंद्र मान और फकाला को गोलियों से धून दिया गया बताया जा रहा है कि लामपुर मोड के पास हमला वरों ने पहले उसकी काड़ी को ओवर टेक कर कार को रोक दिया इससे पहले विरेंद्र कुछ समझ पाता उस पर अंधा धुंद फायरिंग शुरू कर दी गई ताब और तोड फायरिंग में विरेंद्र को करीब 20 से 25 गोलिया लगी और उसने मौके पर गी दव तोड़ दिया आए अर गाड़ी यहीं पर खड़ी वी ते लामपुर रोड पर अर आत्ते बस फायरिंग कालू कर दी उन्होंने आपको पता चला किसको गोलिया लगी थी जिनको गोलिया लगी थी जिनको गोलिया लगी थी उनका नाम काड़ा मान था कितनी गोलिया लगी होगी कुछ कित लग बग्यारावरी हमारे पास आया था कैजवल्टी में जिसकी बोडी पे कई मुल्टीपल इंजिरीज थी प्रोबेवली गन शोट अराउंड टुल्टी टुल्टी फाइव हमारे पास पेशेंट आया पेशेंट वाज बोड़ डेड़ विरेंद्र की गाड़ी चला रहा ड्राइवर तो किसी तरहे अपनी जान बचाकर भाग गया बताया ये भी जा रहा है कि विरेंद्र पर तल्ली के कई धानों में तेरा मामले दर्च थे इनमें हत्या हत्या की कोशिश जबरन वसूली जैसे मामले भी शामिल है इस्ट्री शीटर वेरेंद्र ने राजनीती की तुनिया में भी अपनी किस्मत आजमाई थी 2013 में प्येस्पी के टिकट पर चुना भी लड़ा लेकिन चीत हासल नहीं कर पाया था इतना ही नहीं वो नगर निगम चुना भी लड़ चुका है R9 TV के लिए अनू सैंकी रिपोट